ओम शंती आज 13 मई 2022 दिन शुक्रवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे बाप दादा के मधुर महावा क्यों को नीठे बच्चे बाप ने रुद्र ग्यान यग्य रचा है तुम ब्रहमन इस यग्य की संभाल करने वाले हो इसलिए तुम्हें पवित्र जरूर रहना है प्रश्ण अंत समय में बाप किन बच्चों को सहायता देते हैं उत्तर जो अच्छी रीती सर्विस करते हैं उन्हें अंत में जब बहुत आफते आएंगी उस समय सहायता मिलेगी जरूर जो बाप के मददगार बने बाप उन्हें मदद करेंगे प्रश्ण वंडर्फुल मुखड़ा कौन सा है उसका यादगार किस रूप में है उत्तर शिव बाबा जिसे अपना मुखड़ा नहीं वह जब इस मुखड़े का आधार लेते हैं तो यह हो जाता है वंडर्फुल मुखड़ा इसलिए तुम बच्चे समुख मुखड़ा देखने के लिए आते हो इसका यादगार रुण्ड माला में मुखड़ा दिखाते हैं गीत हमने देखा हमने पाया शिव भूला भगवान कितना मीठा कितना प्यारा शिव भूला भगवान ओम शन्ति बेहद का बाप कहते हैं मैं एक ही बार पाँच हजार वर्ष बाद बच्चों का मुखड़ा देखता हूँ बाप को अपना मुखड़ा तो है नहीं शिव बाबा भी पुराने शरीर का लोन लेते हैं तो तुम बाप दादा दोनों का मुखड़ा देखते हो तब कहते हैं बाप दादा का याद प्यार स्वीकार हो अब रुंड माला बच्चों ने देखी है उनमें मुखडा दिखलाते हैं रुंड माला बनाई जाती है तो शिबाबा का भी ऐसे मुखडा देखेंगे यह कोई को पता नहीं है कि शिबाबा भी आकर शरीर का लोन लेते हैं शिबाबा इस ब्रह्मा मुख से बोलते हैं तो यह उनका मुख हो गया ना इस समय एक ही बार बाप आकर बच्चों का मुखडा देखते हैं बच्चे जानते हैं शिबाबा ने ये मुखडा किराए पर लोन लिया हुआ है। ऐसे बाप को अपना मकान किराए पर देने से कितना फायदा होता है। पहले पहले इनके कान सुनते हैं। भल फट से तुम सुनते हो परंतु तो भी सबसे नजदिक इनके कान है। तुम्हारी आत्मा तो दूर बै मुख मुखड़ा देखने यह हैं वुंडर्फुल मुखड़ा शिवरात्री मनाते हैं तो जरूर शिवाबा जो निराकार है वह यहां आकर परवेश करते हैं तो उनका भी यह भारत देश हुआ भारत है अविनाशी परम पिता परमातमा का बर्त प्लेश परंतु उनका बर्थ अन्यमनशों सद्रिश नहीं है स्विम कहते हैं मैं आकर इन में परवेश करता हूँ और फिर बच्चों को ज्ञान सुनाता हूँ और सभी आत्माओं का अपना अपना शरीर है मेरा कोई शरीर नहीं है शिव को हमेशा लिंग रूप दिखाएंगे रुद्र यग जब रचते हैं तो मिट्टी के गोल गोल लिंग बनाते हैं सालिग्राम छोटे छोटे बनाते हैं शिव लिंग बड़ा बनाते हैं वास्तव में छोटे बड़े हैं नहीं सरफ दिखाने के लिए कि वह बाप है, वह बच्चे हैं पूजा भी दोनों की अलग करते हैं समझते भी है वह शिव है, वह सालिग्राम है ऐसे तो नहीं कहते सभी शिव ही शिव हैं? नहीं, शिवलिंग बड़ा बनाते हैं और सालिग्राम छोटे-छोटे बनाते हैं यह सब बच्चे हैं उनके साथ बाबा ने समझाया है इन सालिग्रामों की पूजा क्यों करते हैं क्योंकि तुम सब आतमाएं हो ना, तुम इस शरीर के साथ भारत को श्रेष्टाचारी बना रहे हो शिव बाबा की श्रीमत सालिग्राम ले रहे हैं यह भी ज्यान यग्यर चाहुआ है रुद्र शिव बाबा का शिव बाबा बोलते हैं, सालिग्राम भी बोलते हैं यह अमर कथा सत्य नारायन की कथा है, मनुष्य को नरसे नारायन बनाते हैं, सबसे उच पूजा उनकी हुई न, आतमा कोई बहुत बड़ी नहीं है बिल्कुल बिंदे मिसल है, उनमें कितना नौलेज, कितना पाट भरा हुआ है इतनी छोटी सी आतमा कहती है, मैं शरीर में परवेश कर पाट बजाता हूँ शरीर कितना बड़ा है, शरीर में आतमा परवेश होने से छोटे पन से ही पाट बजाने लग पड़ती है अनादी अविनाशी पाट मिला हुआ है, शरीर तो जड़ है उनमें जब चेतन्य आत्मा परवेश करती है उनके बाद गर्ब में सजाएं खाने लगती है सजाएं भी कैसे खाती है भिन भिन शरीर धारण कर जिस जिसको जिस रूप से दुख दिया है तो वह साक्षातकार करते जाते है दंड मिलता जाता है त्राही त्राही करते है इसलिए गर्ब जेल कहते है ड्रामा कैसे अच्छा बना हुआ है कितना पार्ट बजाते है आत्मा अंजाम अधात वाइदा करती है मैं कभी पाप नहीं करूँगी इतनी छोटी आत्मा को कितना अविनाशी पाट मिला हुआ है 84 जन्मों का पाट बजाकर फिर रिपीट करते हैं बंडर है न यह बाप बैठ समझाते हैं बच्चे भी समझते हैं यह तो यथार्त बात है इतनी छोटी बिंदी में कितना पाट है आत्मा का बहुतों को सक्षातकार होता है गाते भी हैं आत्मा स्टार है जो इस ब्रुकटी के बीच में रहती है कितना पाट बजाती है इसको कहा जाता है गुदरत तुम तो जानते हो हम आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेते है कितना पाट बजाते है हमको बाबा आकर समझाते है कितनी उच नौलेज है दुनिया में कोई-कोई है नौलेज नहीं है यह भी तो मनुष्य था न इनमें अब बापने परवेश किया है ऐसे नहीं कि गुरू गोसाई का चेला होगा उससे रिध्धी सिध्धी सीखे कोई-कोई समझते हैं गुरू का वरदान अथवा गुरू की शक्ती मिली हुई है यह तो बाते ही न्यारी है सम्मुख सुनने से तुमको बहुत मजा आता है जानते हो हमको बाबा सम्मुख समझा रहे है बाबा भी इतना छोटा है जितना हम आत्मा छोटी है उनको कहा जाता है परम पिता परमात्मा परमाना सुप्रीम परे ते परे परमधाम में रहने वाले परे ते परे तुम बच्चे भी रहते हो बाप कितनी महीन बातें सुनाते हैं शुरुवात में थोड़े ही समझाते थे दिन प्रती दिन तुम बच्चों को कितनी गंभीर नौलेज मिलती रहती है कौन देते हैं उच ते उच भगवान वे आकर कहते हैं बच्चे आत्मा कैसे ओर्गन्स द्वारा बात करती है कहते भी हैं वो ब्रकुटी के बीच चमकती है परन्तु सर्फ कहने मात्र कहते हैं किसी की बुद्धी में नहीं आता किसी को यह नौलेज है नहीं जो समझावे तुम्हारे में भी यह बातें बहुत कम समझते हैं जो समझते हैं वे अच्ची रीती फिर धारन करते हैं और फिर धारन कराते हैं अर्थात वर्णन करते हैं परम पिता परमात्मा कहते हो तो पिता से जरूर वर्सा मिलना चाहिए न स्वर्ग के मालिक होने चाहिए उन्हों को जरूर बाप से स्वर्ग का वर्सा मिला होगा कहां वर्सा दिया क्या सत्यूग में दिया जरूर पास्ट के कर्म है अभी तुम कर्मों की थ्योरी को समझते हो तुमको बाबा ऐसे कर्म सिखलाते हैं जिससे तुम ऐसे बन सकते हो जब तुम ब्रह्मा मुख वैंशावली बने हो तब शिव बाबा ब्रह्मा मुख से तुमको यह knowledge सुनाते हैं कितना रात दिन का फर्क है कितना घोर अंधियारा हो गया है कोई भी बाप को जानते नहीं जिससे रोशनी मिले कहते हैं हम एक्टर्स पाट बजाने आएं हैं इस करम ख्षेत्र पर परन्तु हम कौन है हमारा बाबा कौन है कुछ भी पता नहीं सृष्टी चक्र कैसे फिरता है कुछ भी नहीं जानते गाया भी हुआ है अहिल्याएं, कुपजाएं, गणिकाएं जो हैं उनको आकर पढ़ाते हैं परदर्शनी में बहुत बड़े-बड़े आदमी भी आते हैं परन्तु उनकी तकदीर में है नहीं बाप है ही गरीब निवास सो में से मुश्किल कोई एक सा हुकार निकलेगा सोबी उचपद पाने का पुर्शार्थ कोई विरला ही करते हैं तुम हो गरीब माताओं के पास बहुत पैसे आदी थोड़े ही रहते हैं कन्याओं के पास कहां से आए वह तो फिर भी हाफ पार्टनर है कन्या को तो कुछ भी मिलता नहीं है वह वहाँ चली जाती है हाफ पार्टनर बनती है वर्सा नहीं ले सकती है बच्चे तो फुल मालिक होते हैं तो ऐसी कन्याओं को ही पहले पहले बाप अपना बनाते हैं एक तो पढ़ाई की ब्रह्मचारी लाइफ है गरीब हैं पवित्र हैं इनकी ही पूजा होती है है सारे इस समय की बात है इस समय तुम्हारी एक्ट चलती है जो फिर पूजी जाती है शिव जयन्ती बिगर कृष्ण जयन्ती हो ना सके तुम जानते हो शिव जयन्ती फिर कृष्ण की राम की जयन्त शिव जयन्ती से जगत अंबा जगत पिता का भी जन्म होता है तो जरूर जगत का ही वर्सा मिलेगा सारे जगत का मालिक तुम बनते हो जगत माता है जगत की मालिक जगत अंबा का बहुत मिला लगता है ब्रह्मा को इतना नहीं पूझते हैं तो बाप माताओं को आगे रखते हैं शिव शक्तियां माताओं को सबने ठोकरे मारी हैं खास पतियों ने यह तो पतियों का पती है कन्याओं को समझाते हैं यह जगत अंबा की बच्चियां मास्टर जगत अंबा हुई न यह बच्चियां भी मा जैसे कारेक कर रही है मम्मा मिसल तुम भी तरिकाल दर्शी हो female female दोनों है प्रवरती मार गया न majority माताओं की है नाम भी इनों का बाला है ब्रह्मा का इतना बाला नहीं है सार सिद्ध ब्रह्मन ब्रह्मा को पूझते हैं दोप्रकार के ब्रामन होते हैं, सार, सिद्ध और पुशकरनी, शास्त्र सुनाने वाले अलग होते हैं, यह सब बातें बाप बैठ समझाते हैं, कैसे यह चक्र फिरता है, कैसे मैं आता हूँ, वाइदा तो है न, कि मैं फिर से पांच हजार वर्ष के बाद ग्यान सुनाऊंग गीता में भी है न, जो पास्ट हो जाता है, वो फिर भक्ती मार्ग में गाया जाता है, यह तो अनादी ड्रामो है, कभी शूट नहीं होता, इनका कोई आदी मद्य अंत नहीं है, चलता ही आता है, बाप आकर समझाते हैं, यह ड्रामा कैसे चलता है, 84 जन्म तुमको ही भोग ना पड़ता है, तुम ही ब्राह्मन, देवता, शत्रिय आदिवर्ण में आते हो, शिप बाबा और ब्राह्मन, दोनों को गुम कर दिया है, ब्रामा द्वारा तुम ब्राह्मन बनते हो, ब्राह्मन ही यग्ये संभालते हैं, पतित तो यग्ये की संभाल करना सके, यग्ये ज नहीं सकते हो, नहीं तो विगन पढ़ जाएगा, तुम्हारी है रुहानी यात्रा, बाबा कहते हैं मैं आता हूँ तुम बच्चों को ले जाने, मच्छरों सद्रिश्य ले जाऊंगा, वहां हम आत्माई रहती हैं, वह है परम धाम जहां आत्माई निवास करती हैं, फिर हम आते हैं, देवता, शत्रिये, वैश्ये, शुद्र बनते हैं, अभी फिर ब्राह्मन बने हैं, जो ब्राह्मन बनेगा, वही स्वर्ग में चलेगा, वहां भी जूलों में जूलते हैं न, वहां तो तुम रतन जडित जूलों में जूलेंगे, श्री क्रिश्ने का जूला कितन अच्छा श्रिंगारते हैं, उनके साथ सब का प्यार है, गाते हैं ना भजो राधे गोविंद चलो वरिंदा बन, अभी तुम प्रेक्टिकल में वहां चलने के लिए तैयार हो रहे हो, जानते हो हमारी मनो कामनाय पूरी होती है, अभी तुम इश्वरिय पूरी में चलते हो, जानते हो बाबा सब को कैसे ले जाते हैं, मक्खन से बाल, बाप तुमको कोई भी तकलीफ नहीं देते हैं, कैसे सहज बादशाही देते हैं, बाप कहते हैं, जहां चलना है उस अपनी कृष्णपूरी को यादगर, पहले पहले जरूर बाबा तुमको घर ले जाएगा, फि अब समझते हो वापिस जाते हैं फिर आएंगे कृष्णपुरी में हम श्रीमत पर चल रहे हैं तो बाप को याद करना है पवित्र बनना है यत्रा पर हमेशा पवित्र रहते हैं पढ़ाई भी ब्रह्मचरे में पढ़ते हैं पवित्रता जरूर चाहिए बाप फिर भी बच्चों को पुर्शार्थ कराते हैं इस समय का पुर्शार्थ तुम्हारा कल्प कल्प का बन जाएगा पुर्शार्थ तो करना चाहिए न यह स्कूल है बहुत बड़ा तो जरूर पढ़ना चाहिए भगवान खुद पढ़ाते हैं एक दिन भी मिस नहीं करना चाहिए most valuable पढ़ाई है यह बाबा कभी भी मिस नहीं करेगा यह तुम बच्चे समुख खजाने से जोली भर सकते हो जितना पढ़ेंगे उतना नशा चड़ेगा बंधन नहीं है तो फिर ठहर सकते हैं परन्तु माया ऐसी है जो बंधन में बांध देती है बहुत हैं जिनको छुट्टी भी मिलती है बाबा कहते हैं पूरा रिफ्रेश हो जाओ बाहर जाने से फिर वह नशा नहीं रहता है बहुतों को सिर्फ मुरली पढ़ने से भी नशा चड़ जाता है बड़ी आफ्टे आनी हैं मदद उनको मिलेगी जो मददगार बनेंगे अच्छी रीती सर्विस करेंगे तो उनको अंत में सहाइता भी तो मिलती है न अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दाधा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दाधा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्य सार पढ़ाई वोंस्ट वेल्यूबिल है स्वेम भगवान पढ़ाते हैं इसलिए एक भी दिन मिस नहीं करनी है ज्यान खजाने से रोज जूली भरनी है यह पढ़ाई का समय है यात्रा पर चल रही है रुद्र यग्य की संभाल करनी है इसलिए पवित्र जरूर रहना है किसी भी विकार के वश हो विगन नहीं डालना है वरदान भाग्य विधाता बाप द्वारा मिले हुए भाग्य को बाटने और बढ़ाने वाले खुश नसीब भव सबसे बड़ी खुश नसीबी यह है जो भाग्य विधाता बाप ने अपना बना लिया दुनिया वाले तड़फते हैं कि भगवान की एक सेकंड भी नजर पढ़ जाए और आप सदा नैनों में समाए हुए हो इसको का जाता है खुश नसीब भाग्य आपका वर्सा है सारे कल्प में ऐसा भाग्य अभी ही मिलता है तो भाग्य को बढ़ाते चलो बढ़ाने का साधन है बाटना जितना औरों को बाटेंगे अर्थात भाग्य वान बनाएंगे उतना भाग्य बढ़ता जाएगा स्लोगन निर्विघन और एक रस स्थिती का अनुभव करना है तो एकाग्रता का अभ्यास बढ़ाओ ओम शांती